Dear S Y G आज सुबह मैं टाइम्स ऑफ इंडिया पढ़ रहा था, उसके पेज तेरह पर इक्कीस आठ दो हज़ार चौबीस को एक internship अपॉर्चुनिटी पब्लिश हुई है। यहाँ लिखा हुआ है advertisement for internship programme in Uttar Pradesh State Disaster Management Authority for graduate and post graduate students. एक internship अपॉर्चुनिटी है ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स के लिए, जो कि UP SDMA के अंदर रहने वाली है। पेड internship में आपको एक पेमेंट जो है स्टाइपेंड के रूप में गवर्नमेंट की तरफ से दिया जाएगा। यहाँ लिखा हुआ है applications are invited with complete curriculum vitae under cover letter for zero five vacant seats of internship programme in Uttar Pradesh State Disaster Management Authority for graduate and post graduate students of various subjects from prestigious institutes, renowned universities and college. अब देखिएगा, पांच सीट्स हैं, UP SDMA की ये internship है। इसमें ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट्स अलग-अलग यूनिवर्सिटीज़ से, ऑल इंडिया से, प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट से अप्लाई कर सकते हैं। आपने यूजी पीजी किसी भी यूनिवर्सिटी से, प्रेस्टिजियस कॉलेज से, इंस्टीट्यूट से किया हुआ है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशंस जो हैं वो आपको ईमेल के थ्रू फॉरवर्ड करनी है। लास्ट डेट इसकी जीरो चार सितंबर दो हज़ार चौबीस रहने वाली है। इसके अंदर छः महीने का ये internship का पीरियड रहेगा और ten thousand rupees per month आपको government of UP SDMA pay करेगा। अब कंडीशंस, internship प्रोग्राम की जो डिटेल्स है वो UP SDMA की website U P S D M A dot U P dot N I C dot in के ऊपर अपलोड की गई है। आइए वो वेबसाइट देखते हैं और वो नोटिफिकेशन जो है वो कैसे डाउनलोड करना है वो भी देखते हैं। और अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, वीडियो को लाइक शेयर करें। आपका कोई प्रश्न होता है आप कमेंट भी कर सकते हैं। एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। इसी के साथ हम बढ़ते हैं इसके पार्ट टू में, जहां हम इसकी वेबसाइट को एक्सप्लोर करने वाले हैं। और ध्यान रखिएगा, आपको ये जो फॉर्म है वो ईमेल एड्रेस के थ्रू भेजना होगा। आपको ईमेल के थ्रू भेजना होगा। इनका ईमेल जिसके ऊपर आप ये फॉर्म जो है वो आपको ईमेल के थ्रू भेजना है। इनका ईमेल एड्रेस जो है वो H R dot U P S D M A at the rate of Gmail dot com रहने वाला है। चार सितंबर दो हज़ार चौबीस रात को ग्यारह बज के उनसठ मिनट तक आप ये फॉर्म भेज सकते हैं। आइए इसकी वेबसाइट एक्सप्लोर करते हैं। अभी स्क्रीन के ऊपर आप इसकी U P S D M A dot U P dot N I C dot in website देख सकते हैं। हम वेबसाइट के ऊपर आ चुके हैं। जब हम इस वेबसाइट को एक्सप्लोर करते हैं और मोबाइल के स्क्रीन को नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हैं तो नीचे यहाँ पर ये ओवर ऑब्जेक्टिव के नीचे न्यूज़ एंड अपडेट्स दिया हुआ है। इस न्यूज़ एंड अपडेट्स के ऊपर ये जो पहला लिंक है, advertisement for internship in the UP SDMA till four September available new करके लिंक जो है वो ब्लिंक हो रहा है। उस लिंक के ऊपर हमको टैप करना है। पहला लिंक जो है हमें उसी के ऊपर टैप करना है। टैप करने के बाद में हमारे पास कुछ पीडीएफ डाउनलोड होगा। उस पीडीएफ के अंदर इसकी सारी डिटेल्स जो है वो मेंशन की हुई है। उस मेंशन डिटेल के अकॉर्डिंग हमें फॉर्म भरना है। फॉर्म के अंदर आपको एक सीवी बनाना है, अपना एक कवर लेटर लगाना है, साथ में फॉर्म के अंदर अगर फॉर्म मिलता है तो फॉर्म भरना है और इस पीडीएफ के अंदर से आपको जो गाइडलाइंस या मार्गदर्शिका दी हुई है उसके अकॉर्डिंग अपने फॉर्म को कंप्लीट करना है। उसको फिर स्कैन करके या मोबाइल से फ़ोटो खींच के सॉफ्ट कॉपी बना के पीडीएफ बनाना है। पीडीएफ बनाने के बाद में आपको वो जो वेबसाइट इस वीडियो में हमने शुरू में आपके साथ शेयर की थी, उस वेबसाइट जो ईमेल आपके साथ शेयर की थी, उस ईमेल के ऊपर आपको 4 सितंबर रात को ग्यारह उनसठ बजे तक भेज देना है। इस प्रकार से आप अपना ये प्रोसेस जो है वो कंप्लीट कर सकते हैं। और इस वीडियो में यही कंटेंट है जो आप सभी एस वाई जी के साथ शेयर किया गया है। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर करें। मिलते हैं Skilled Youth Gurukul के नेक्स्ट किसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। आप सभी एस वाई जी को शुभकामनाएं। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।